जोरदार तालियों से welcome करना चाहूंगा company royal ambassador mister Amit Dubey sir, please welcome on the stage. तालियां जब भी बजेगी दोनों हाथ ऊपर करके बजेगी।
Thank you. अभी खान सर बोल रहे थे ना कि ये Cruise हिल क्यों रहा है, तो हिंदुस्तान direct selling की सबसे बड़ी ग्रेविटी Cruise की स्पॉट पे लाके खड़ा हुआ है, हिलना तो लाजमी है यार। और ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं, जब जब हम लोग यहां लाके इकट्ठा होते हैं ना हर साल, तभी ये हिलता है। कल हो रहा था क्या ऐसे? नहीं हो रहा था ना। तो जब एक साथ 1000 ब्रांड ambassador अगर कहीं इकट्ठा हो जाए, 1000 ब्रांड ambassador का मतलब है 70,000 करोड़। 70,000 करोड़ जब एक जगह इकट्ठा हो जाए तो मेरे भाई एक एक प्रांत की इकोनॉमी होती है इतनी बड़ी, हिलना तो लाजमी है। दोस्तों, सबसे पहले सारे Cruise अचीवर को मेरा प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत बधाई हो आप सारे लोगों को कि आप सारे लोगों ने कंपनी Cruise का टारगेट फाइट किया और फाइट करके यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। उनको भी बधाई जो किसी के बदले आए हुए हैं, क्योंकि आपने जोर लगाया होगा, परेशान किया होगा अपलाइन को, इसलिए यहाँ तक पहुँचे होंगे। मुझे नहीं पता कि आज पिछले 2 दिन से इस Cruise में बैठ के आप कैसा महसूस कर रहे हैं, लेकिन मेरे दोस्त मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये बात रियल में अनुभव करने वाली है। मैं 1% लोग यहाँ जितने बैठे 1% लोगों को अगर इग्नोर कर दूं तो बाकी 99% वो लोग ऐसे हैं जिन लोगों की औकात भी नहीं थी Cruise में पैर रखने की। हाँ या ना? विश्वास ना हो तो एक दूसरे को देख लो, खुद समझ में आ जाएगा। कल जब मैं ऊपर घूम रहा था तो मैंने ये चीज फील किया कि यार क्या कंपनी बनाई है हमारे गुरुदेव संजीव सर ने, और क्या गुरुजी की सोच है कि जिस स्थान पे एक आम इंसान जाने का सपना नहीं देख सकता, जिस स्थान पे लोग एक आम इंसान को कदम तक नहीं रखने दे सकते, उस स्थान पे 1500 आम इंसान बैठ के पूरे Cruise को पिछले 24 घंटे से एकदम बिल्कुल लहरा रहे हैं। ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। आप इस Cruise की लग्जरी का जो मतलब है ना, इस तरीके से निकाल सकते हो। ये Cruise 3 दिन की होती है जनरली, साल में 365 दिन होते हैं, यानी 100 ट्रिप ये लगाता होगा, राइट? है या ना? तो 100 ट्रिप साल में ये लगाता होगा। एक Cruise को अगर भरे तो 1500 लोग होते होंगे, यानी एक साल में इस Cruise में मात्र 1.5 लाख लोग जाते हैं। हिंदुस्तान की पॉपुलेशन कितनी है? 145 करोड़। 145 करोड़ में पूरे हिंदुस्तान के 1.5 लाख लोगों को ही मात्र मौका मिलता है इस लग्जरी का मजा लेने का। आप सोच के देखो मेरे दोस्त, आप कौन लोग हो, आप एक बार सोच के देखो।
यहां जो आप बैठे हैं ना, यहां बैठना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती है। इस Cruise के एम्फी थिएटर में बैठना, सुनना, बोलना तो खैर और बहुत बड़ी बात हो गई। आप इंडिया के उन रईस लोगों में से एक लोग हैं जो 0.1% पॉपुलेशन बिलोंग करती है। 0.1% पूरे हिंदुस्तान की, 1% भी नहीं, पूरे हिंदुस्तान की 1% भी नहीं, 0.1% पॉपुलेशन। और रईस लोग जो जिंदगी जीते हैं, ये ताकत है asclepius wellness की। एक आम इंसान को वो जिंदगी पिछले 3 दिनों से दे रहा है। ये जिंदगी दिया है यार asclepius wellness ने। खड़े होके अभी तक की सबसे जानदार और शानदार ताली होनी चाहिए asclepius wellness के लिए। और समझ लो, और आप ये चीज समझ लो मेरे दोस्त, कि अगर हमारी 4 महीने की मेहनत, 4 महीने की मेहनत होती है, 4 महीने की मेहनत अगर आपको इंडिया के 0.1% लोगों में आपकी एंट्री करा सकती है, तो सोच लो जब 4 साल मेहनत कर दोगे तो कहां तक पहुंचने वाले हो। 4 साल लगातार मेहनत अगर कर देते हैं तो हम कहां पहुंचने वाले हैं। अभी खान सर ने पूछा कितने ऐसे लोग हैं जो पहली बार आए हैं, मैंने देखा 80% लोग नए हैं। अच्छा मजे की बात सुनो, पिछले बार भी Cruise भरा हुआ था ऐसे ही खचाखच, तो कहां चले जा रहे हैं हर साल ये लोग? आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो जैसलमेर ट्रिप गए थे? ओके, 40%। और कितने ऐसे लोग हैं जो मनाली नेपाल आने वाले हैं? झूठ। पक्का होगे? आओगे पक्का? झूठ तो नहीं बोल रहे हो? झूठ तो नहीं बोल रहे हो? मेरे दोस्त, अगर ये 3 दिन के सफर में अगर हम अपने अपलाइन और इस संस्था को धन्यवाद के रूप में कुछ देना चाहते हैं तो आज इस हॉल से निकलने से पहले कसम खा के जाना, चाहे कुछ भी हो जाए, आज के बाद क्वार्टरली कोई भी टारगेट ऐसा ना हो जो टारगेट हम अचीव ना करने। तैयार हो? और देखो बोलते हैं ना कि दूसरे से झूठ बोल दो चलेगा, लेकिन जो इंसान खुद के प्रति ईमानदार नहीं है किसी का नहीं है। जो खुद से बेईमानी कर रहा हो, जो अपने परिवार से बेईमानी कर रहा हो, वो तो इंसान होना ही उसके लिए बेकार है। मेरे दोस्त, ये डिफरेंस क्यों हो रहा है? सेम प्लेटफॉर्म, सेम एजुकेशन, और अगर आपने एक बार अचीव किया है इसका मतलब है कि आपके अंदर Target Achieve करने की ताकत है। अगर आपने एक बार छोटी success लिया है इसका मतलब आपके अंदर सफल होने की आदत है, आपके अंदर सफल होने की कैपेबिलिटी है। मानते इस बात को नहीं मानते? लेकिन हम हर बार क्यों नहीं हो पा रहे हैं? यह है सबसे बड़ा सवाल। और मुझे लगता है कि अगर इस सवाल का जवाब आपने अपने अंदर ढूंढ लिया ना, तो फिर आपको इस दुनिया की कोई ताकत हरा नहीं सकता, कोई टारगेट आपसे अछूता नहीं रहेगा। प्रॉब्लम क्या है? हम सबने success के लिए मेहनत किया, हम सबने इस अचीवमेंट के लिए मेहनत किया, लेकिन जैसे अचीवमेंट हमारी लाइफ में एक छोटी सी अचीवमेंट आती है, हम रिलैक्स हो जाते हैं।
दूसरा, हमें ऐसा लगता है कि ये अचीवमेंट हो गया होगा, हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस कमजोर हो जाता है। और जितने भी लोग हर बार Target Achieve कर रहे हैं मेरे दोस्त, उनमें और आप में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ ये दो चीजों की जो कमी है उन्होंने दूर कर लिया है। बेटा अगर तुझे asclepius wellness में ब्रांड ambassador बनना है तो एक कसम खा ले कि आज के बाद कोई भी क्वार्टरली टारगेट आएगा तू छोड़ना मत उसे। और रिकॉर्ड है मेरा 2016 से लेके आज तक सिंगल टारगेट ऐसा नहीं आया जिस टारगेट को मैंने अचीव ना किया हो। सिंगल टारगेट, कुछ भी हो जाए। कई बार ऐसे छोटे रैंक पे होता 400-500 एसपी कम पड़ते थे, हम अपनी कमाई लगा देते थे, प्रोडक्ट बाद में बेच लेंगे। क्योंकि सफलता एक आदत है और ये डिपेंड करता है कि आदत आपने बनाई कैसे। कई बार आदत जबरदस्ती बनाना पड़ता है, सुबह उठने का मन ना करे, अलार्म लगाना पड़ता है, या घर वालों को बोलना पड़ता है पानी फेंक के उठा देना। और लगातार 21 दिन तक अगर हम लोग सुबह उठना शुरू कर देते हैं, चाहे अलार्म से चाहे पानी फेंक के, तो फिर 22-23 दिन से ऑटोमेटिकली सुबह नींद खुलने लग जाती है। ऐसा होता है नहीं होता है? होता है नहीं होता है? प्रैक्टिकली आप सबके साथ होता है। आदत है मेरे दोस्त। वैसे ये Target Achieve करना एक आदत है। अगर एक बार लग गई, दो बार लग गई, तीन बार लग गई, लगातार 5 टारगेट अगर आप अचीव कर जाओगे तो आपके अंदर आदत आ जाएगी Target Achieve करने की, फिर आपकी हर Target Achieve होगी। और कमाल की बात है कि हमारे गुरुजी लोगों ने इस टारगेट को इतना बेहतरीन तरीके से डिजाइन किया है कि जो इंसान लगातार 20 से 25 Target Achieve कर जाता है वो ambassador बन जाता है। करके देखना, करके देखना, 20 भी नहीं होगा, 15-16 टारगेट के बाद ambassador बन जाओगे, लगातार अगर हर टारगेट को अचीव करते रहोगे। ये आदत हमें डेवलप करना है मेरे दोस्त। ये जो 2 दिन की जिंदगी asclepius wellness ने हमें दी है, ये हमारी वास्तविकता नहीं है, सच्चाई देखा जाए तो। कंपनी ने ये कोशिश किया है हमें महसूस कराने का कि अगर तुम चाहो तो तुम भी ऐसी जिंदगी जी सकते हो। क्योंकि वास्तविकता तो तब होती जब यहां बैठा हर इंसान कैपेबल होता हर साल अपने परिवार को cardelia cruise में अपनी औकात पे घुमाने की, जबकि सच्चाई अभी नहीं कर सकते। तो हमारी संस्था ने इस ट्रिप के माध्यम से 2 दिन के अंदर एहसास दिलाने की कोशिश की जा रही है कि आप अगर ऐसी जिंदगी एक बार जी सकते हो, कोशिश करो, अपने जीवन में मेहनत करो। asclepius wellness प्लेटफॉर्म आपके हाथ में है, अगर आप चाहो तो जिंदगी भर ऐसी जिंदगी अपने परिवार को दे सकते हो। लेकिन ऐसी जिंदगी अपने परिवार को दे पाएगा कौन? जो यहां से जाने के बाद घर के बिस्तर को भूल जाएगा। यहां लोग सोचते हैं कि डेली बीबी के हाथ के बने हुए खाने मिले और Cruise मिले, ना, संभव नहीं है मेरे भाई। दुनिया के बड़े से बड़े business man, किसी का भी एग्जाम्पल लेके देख लो, जो साल में 10 दिन का भी रोटी घर का तोड़ता हो। हम बनना चाहते हैं करोड़पति, लेकिन हमारे अदाएं और हमारे काम करने के तरीके हैं रोडपति के। यही प्रॉब्लम है। अगर ये जिंदगी चाहिए, ये कसम खा के यहां से निकलना पड़ेगा कि आज के बाद घर की रोटी भूलेंगे और बाहर होटल ढाबों की रोटी हमें तोड़ना पड़ेगा। देखो, बोलते हैं भगवान के सामने और गुरु के सामने जो बोलोगे वो मिलेगा। तो आवाज पहुंचना चाहिए गुरुजी के पास, क्योंकि हमारे गुरुदेव बहुत ही हृदयवान हैं। तो यहां से जाने के बाद घर छोड़ने के लिए तैयार हो? पक्का? पक्का? जो छोड़ देगा और दूसरी टिका रहेगा, छोड़ के कहीं और मत चले जाना, क्योंकि छोड़ने का मतलब एक और कीड़ा हो जाता है। हाँ या ना? देखिए, सफलता के लिए दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। पहला हमारी मेहनत, दूसरा प्लेटफॉर्म, और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्लेटफॉर्म। मैं कई बार सोचता हूं कि क्या हम लोग जिस लेवल पे आज पहुंचे हैं, पिछले 7.5 सालों के अंदर लगभग 14 करोड़ से ज़्यादा की इनकम है asclepius wellness से। और मेरे दोस्त, कल हम लोग गुरुजी के साथ बैठे थे तो गुरुजी बता रहे थे कि आज इंडिया में 10 करोड़ से ज़्यादा कमाने वाले लोग मात्र 1 लाख लोग हैं। हिंदुस्तान के अंदर 10 करोड़ से ज़्यादा कमाने वाले 1 लाख से कम ही लोग हैं। 60-70 हजार लोग ऐसे हैं जो इनकम टैक्स 10 करोड़ से ऊपर की लेवल पे हैं। आप सोचो, एक गरीब परिवार का बच्चा, एक 10वीं पास बच्चा, किसान का बेटा, 7 साल के अंदर क्या किया उसने? इंडियन इकोनॉमी के 1% कंट्रीब्यूशन में अपना स्थान रखा हुआ है। अब सोच के देखो कितनी बड़ी बात है। तो मेरे दोस्त, ये ताकत हमारी नहीं थी। मैं अगर बोलूं चौड़ा होके कि मैंने किया, तो ये ताकत हमारी नहीं थी, क्योंकि अगर ताकत हमारी होती तो 2016 से पहले हम कहां थे? हम asclepius wellness में आने से पहले क्यों नहीं कुछ कर पा रहे थे? सबसे बड़ी ताकत है इस प्लेटफॉर्म की, asclepius wellness private limited. सबसे बड़ी पावर अगर किसी के अंदर है हमारी success में, तो वो है इस प्लेटफॉर्म की। आज इतने अच्छे प्रोडक्ट, जिन प्रोडक्ट को मार्केट में ले जाते वक्त हमें गर्व महसूस होता है। आज जितने बड़े बड़े कमिटमेंट, रिजल्ट ओरिएंटेड हमारे फाइटर्स कर देते हैं, बड़े बड़े MBBS, MS, MD doctors नहीं कर पाते हैं, राइट? बच्चे नहीं हो रहे हैं, कोई बात नहीं यार, अपना गाइनोडॉग थंडर ब्लास्ट चला दे, रिजल्ट आएगा 100%। आज तक मेडिकल फील्ड में कोई 100% नहीं बोलता, लेकिन हमारे फाइटर ताव के साथ बोलते हैं, क्योंकि हमें गर्व और विश्वास है अपने asclepius wellness के प्रोडक्ट ऊपर। हाँ या ना? यस या नो? किसी का बच्चा गूंगा बहरा है, नहीं बोल रहा है, अपने प्रोडक्ट उठा के दे दो, kid dog, thunder blast, brain dog, result आएगा जी 100%। बोलते नहीं बोलते हैं? यस या नो? और यहां इतने सारे ऐसे लोग हैं जो बिना डिग्री के भी डॉक्टरों से बड़ी टेस्टिमोनियल लेके यहां पे बैठे हुए हैं।
तो सबसे बड़ी ताकत हमारे प्लेटफॉर्म की है, क्योंकि हमारे प्लेटफॉर्म ने इतना शानदार प्रोडक्ट दिया, इतनी शानदार पे आउट सिस्टम मिली हुई। अभी खान सर बता रहे थे कि पता ही नहीं चलता यार खर्चा करें कितना और कितना पॉकेट में रखते हैं। इस महीने के अकाउंट में खर्चा नहीं होता, अगले महीना फिर अकाउंट में आ जाता है। इस महीने का खर्चा नहीं होता, अगले महीना फिर अकाउंट में आ जाता है। और ये इकलौती ऐसी इंडस्ट्री है, इकलौती ऐसी कंपनी है मेरे दोस्त asclepius wellness, जहां पे हर एक इंसान पैसा कमा रहा है। दुनिया के हर direct selling इंडस्ट्री की डेथ रेशियो 70-80% होती है और asclepius wellness में मात्र 5 से 10% है। इतना मजबूत प्लेटफॉर्म हमारे पास है। दूसरा, अपलाइन, वो लोग जो हमें बाहर रूप से सपोर्ट करते हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा रोल है हमारे ग्रेट अपलाइंस के, जिनकी मेंटरशिप हमेशा मिलती रहती है। यहां बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने 10 साल, 20 साल, 15 साल, 25 साल direct selling में काम किया। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो दूसरी कंपनी से भी आए होंगे। 1-1 करोड़ कमाने के बाद दूसरे जगह के अपलाइन टेढ़े होके घूमने लगते हैं, तू मेरे से बात कैसे कर सकता है, ऐसी बातें करते हैं। लेकिन मेरे दोस्त, मैंने खुद देखा और आपने भी महसूस किया होगा, asclepius wellness नहीं, एशिया के टॉप अचीवर हमारे ग्रेट गुरु महिपाल सर आज भी प्लान देते हुए दिखाई देते हैं। आप सोच के देखो, कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं होती यहां सफायर, स्टार सफायर, डायमंड गायब हो जाते हैं, लेकिन आपको asclepius wellness के कोई भी टॉप सीनियर्स किसी भी एक्टिविटी से आउट नहीं दिखाई देते। ऐसी सोच है। आज कंपनी के royal ambassador बनने के बाद भी मैं ये वक्तव्य आपको बताना चाहूंगा कि आज भी जब मैं अपने अपलाइन के सामने हमारे गुरुदेव शिव कुमार सर, गुरुजी महिपाल सर और महागुरुदेव संजीव सर के साथ आज भी बैठता हूं, 10 मिनट के अंदर सोच बड़ी हो जाती है। सोचो, 10 करोड़ कमाने के बाद भी सोच बड़ी हो रही है मेरे दोस्त, यानी यहां कितना बड़ा खजाना है अंदाजा लगाओ। इनका एक बहुत बड़ा रोल है और ये रोल अब प्रत्यक्ष रूप से काम कर रहे हैं, जो हमें पता भी नहीं चलता। हमें जनरली ये लगता है कि जो ग्राउंड में साथ में फोल्डर के साथ दिखाई दे रहा है वही रोल अदा कर रहा है, लेकिन मेरे दोस्त ये सारे रोल हमारे साथ चल रहे हैं। Company, product, pay out, upline, system, education, royal India vacation की मैनेजमेंट। तुम Cruise में आओ, खाना ही ना मिले, पॉजिटिव होके जाओगे निगेटिव होके? लेकिन क्या शानदार मैनेजमेंट रॉयल इंडिया वेकेशन देती है, एक जोरदार तालियां। ये सब कुछ जब एक साथ बन के एक इकोसिस्टम जनरेट करती है मेरे दोस्त, और जब उस इकोसिस्टम के अंदर हम काम करते हैं तो हमारी लाइफ में सफलता आती है। आपने देखा होगा हर एक बीज जो किसी कोठी के अंदर, किसी ड्रम के अंदर रखा होता है, उसके अंदर ताकत होती है पौधा और पेड़ बनने की, नहीं होती है? जो जिन बीजों को आप अगले साल फसल लगाने के लिए अपने यहाँ स्टोरेज रूम में रखे रहते हैं, हर एक बीज के अंदर ताकत है पौधा बनने की या पेड़ बनने की। लेकिन 5-5 साल कोठी के अंदर, 5-5 साल ड्रम के अंदर रखने के बाद भी वो पौधा क्यों नहीं बन पाता? ताकत तो है, नहीं है क्या?
ताकत तो सबके अंदर है, वो पौधा बनाने की, एक नई जीव की संरचना करने की ऊर्जा तो सबके अंदर है, लेकिन क्यों नहीं बन पाता? जबकि उसी बीज को उस ड्रम से निकाल के एक किसान, एक माली कुछ नहीं करता, मिट्टी के अंदर डालता है और एक बाल्टी पानी डाल देता है और 5-10 बार सींच देता है और धीरे धीरे उसके अंदर से कोपले निकलनी शुरू हो जाती है और एक दिन वही बीज विशाल का वृक्ष बन जाता है और हजारों करोड़ों फल देना शुरू कर देता है। होता है नहीं होता है? यस या नो? बीज वही था, लेकिन 6 साल से ड्रम के अंदर पड़ा हुआ था, कुछ नहीं कर पाया, धरती पे पड़ा, मिट्टी के अंदर गया, विशाल का वृक्ष बना दिया। अंतर क्या आया मेरे दोस्त? एनर्जी और ताकत दोनों के अंदर सेम ही थी, फर्क सिर्फ आया कि मिट्टी ने या उस किसान ने मिट्टी के रूप में वो इन्वायरमेंट दे दिया उस बीज को, जिस इन्वायरमेंट में उसकी ऊर्जा सकारात्मक रूप से प्रस्फुटित होके विशाल का वृक्ष का निर्माण कर सके। हाँ या ना? यस या नो? हम सबके अंदर एनर्जी है, हम सबके अंदर इच्छा शक्ति है, हम सब अपने परिवार से प्यार करते हैं, हम सब लोगों के अपने अपने सपने हैं। मेरे दोस्त, asclepius wellness वो इन्वायरमेंट हमें प्रोवाइड करती है जो हम सब के अंदर छुपी हुई ताकत, हम सब के अंदर छुपी हुई एनर्जी को, ऊर्जा को बाहर निकालता है और ब्रांड ambassador, ambassador डायमंड के रूप में आप सबकी ताकत को विशालकाय वृक्ष और पैसों के रूप में आप सबके घरों में प्रस्फुटित करता है, सुखियां देता है, खुशियां देता है। तो हमेशा याद रखना कि आज पूरे हिंदुस्तान direct selling इंडस्ट्री के अंदर जो इकोसिस्टम, जो माहौल asclepius wellness दे पा रही है, मेरे दोस्त किसी के पास नहीं है। यानी हम लोग बहुत लकी हैं और ये बात बोलने में मुझे गर्व महसूस हो रहा है कि हम इंडिया नहीं वर्ल्ड direct selling इंडस्ट्री की सबसे अच्छी संस्था के साथ काम कर रहे हैं। तो प्लेटफॉर्म तगड़ा है, हम सबके अंदर एनर्जी छुपी हुई है, बस जरूरत है उस एनर्जी को काम के रूप में मार्केट में लाने की और अपनी अपनी जिंदगी बदलने की। कितने लोग तैयार हो? ऐसे नहीं खड़े होके अंदर से आवाज निकाल के बताओ, are you ready? क्या तैयार हैं सारे लोग? क्या तैयार हैं सारे लोग? तो कमिटमेंट कर दे, अगली बार मनाली 4000 पार कर दे कमिटमेंट। तो गुरुदेव आपके आशीर्वाद से ये सारे फाइटर्स खुद तो आएंगे, अपने साथ 3-3 लोगों को और लेके आने वाले हैं। Are you ready? कुछ नहीं करना मेरे दोस्त, यहां से जाने के बाद अपना और अपनी डाउनलाइन के 3 लोगों का आईडी पासवर्ड निकालना और जितना समय बचा हुआ, अभी 1 महीने का टाइम बचा हुआ है, पूरे 1 महीने तक आईडी पासवर्ड के साथ ट्रैक करना, डेली कॉल करना, उनको भी ग्राउंड में निकालना और खुद भी ग्राउंड में निकालते जाना। asclepius अपने साथ है, इवेंट अपने साथ है, ताकत अपने साथ है, आप भी अचीव करोगे और आपकी डाउनलाइन भी अचीव करोगे। करने के लिए तैयार है?